अभी नद्दाजी ने विस्तार से बताया उत्तर पुदेश में 37 साल बाद कोई सरकार लगातार दूसरी बार सत्ता में आई है तीन राज्य यूपी गोवा और मनिपुर में सरकार में होने के बावजुद बीजेपी के वार्ड शेहर में व्रद्धि हुई है गोवा में सारे जिटपुल गलत निकल गए हैं और वहां के जन्ता ने तीसरी बार सेवा करने का मोका दिया दस साल तक सत्ता में रहने के बाद भी राज्य में बीजेपी की सीटों की संख्या बड़ी है उत्रा खंड में भी भाजपाने नया इतिहास रचा है राज्य में पहली बार कोई पार्टी लगातार दूसरी बार सत्ता में आई है याने सीमा से सता एक पहड़ी राज्य एक समुद्र सत्तिय राज्य और एक मा गंगा का विशेश आसिरवार प्राप्त एक राज्य और पुर्वत्तर सीमा पर एक राज्य भाजपा को चारों दिशाओं से आसिरवाद मिला है इन राज्यों की चुनोतियां भिन्द है सबकी विकास की यात्रा का मार्ग भिन्द है लेकिन सबको जो बात एक सुत्र में पिरो रही है वो है भाजपा पर विश्वास भाजपा की नीती भाजपा की नियत और भाजपा के निर्णोयों पर अपार विश्वास साथियों ये चुनाव नतीजे भाजपा की प्रो पूवर प्रो एक्टिव गवर्नन्स पर एक प्रकार से बड़ी मजबूत मोहर लगाते हैं पहले जनता अपने ही हक के लिए सरकार के दरवाजे खटखटा कर खग जाती थी बिजली पानी गैस टेलीफोन बहुत बुनियादी सुविदाओं के लिए सामान्य जरुतों के लिए सरकारी दप्तरों के चक्कर काटने पड़ते थे पैसे देने पड़ते थे कुछ साधन संपन लोगों तक सुविदाओं पहुँचने के रास्ते अलग थे पहुँच जाती थी देश में गरीबों के नाम पर गोशनाएं बहुत हुई योजनाएं भी बहुत बनी लेकिन उस योजनाओं का जो हकदार था जिस गरीब का उस पर हक था उसके लिए यह हक उसको मिले बिना परेशानी को मिले उसके लिए गुड गवर्नेंस डिलिवरी इसका बड़ा महत्व होता है लेकिन भाजपा इस बात को समझती है और मैं लंबे अरसे तक मुख्यमंत्रित के नाते काम करके आया हूँ इसलिए मुझे पता है कि आखरी इंसान के इस विधा के लिए कितनी महनत करनी चाहिए करे इसलिए इसलिए